नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के पारा शिक्षक सरकार के खिलाफ करेंगे उलगुलान। Jharkhand के पारा शिक्षकों, सहायक अध्यापकों ने सरकार के खिलाफ उलगुलान करने का निर्णय लिया है। 30 जून से आंदोलन शुरू होगा और 20 जुलाई से मुख्यमंत्री आवास के बाहर अनिश्चितकालीन घेराव करेंगे। इसके बावजूद मांगे पूरी नहीं हुई तो पारा शिक्षक शैक्षणिक हड़ताल के साथ सभी विद्यालयों में तालाबंदी तक करेंगे। यह निर्णय रविवार को Jharkhand सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा की राज्य इकाई की बैठक में लिया गया। बता दें, रांची के मोराबादी मैदान में विनोद तिवारी की अध्यक्षता में आयोजित बैठक में निर्णय लिया गया है कि 26 जून को पारा शिक्षक सभी मंत्रियों और सत्ता पक्ष के सभी विधायकों को मांग पत्र सौंपेंगे। वहीं 30 जून हुल दिवस के अवसर पर राज्य के सभी प्रखंड मुख्यालय में मशाल जुलूस निकाला जाएगा। वहीं 8 जुलाई को राज्य के सभी जिला मुख्यालयों में जिला इकाई की ओर से मुख्यमंत्री के नाम उपायुक्त को ज्ञापन सौंपा जाएगा और इसके बाद 20 जुलाई से पारा शिक्षक मुख्यमंत्री आवास का अनिश्चितकालीन घेराव करेंगे। इसके बावजूद मांगे पूरी नहीं हुई तो पारा शिक्षक बैठक कर शैक्षणिक हड़ताल के साथ सभी विद्यालयों में तालाबंदी का निर्णय लेंगे। Jharkhand में 24 से 28 जून तक भारी बारिश के आसार। Jharkhand में मानसून का प्रवेश होने के साथ ही मौसम ने अपना तेवर दिखाना शुरू कर दिया है। बीते 24 घंटे में कई जिलों में अच्छी बारिश हुई है। सबसे अधिक वर्षा सिमडेगा जिले के कोलेबिरा में देखने को मिली है। यहाँ 80 मिलीमीटर के आसपास बारिश हुई, जबकि गिरिडीह में 50 मिलीमीटर बारिश हुई है। वहीं मौसम विभाग ने अनुमान लगाया है कि 24 और 25 जून को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग, जामताड़ा, देवघर, दुमका, पाकुड़, गोड्डा, साहेबगंज के कई इलाकों में भारी बारिश हो सकती है। रांची स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक 26 जून को संताल परगना के कई जिलों में, वहीं सरायकेला, खरसावां, पूर्वी सिंहभूम और रांची के आसपास के इलाकों में भारी बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि 27 और 28 को रांची, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो और हजारीबाग के साथ साथ कोडरमा में भी भारी वर्षा की संभावना जताई गई है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। रिम्स में अब बिना आयुष्मान कार्ड के नहीं होगा निःशुल्क इलाज। रिम्स में आयुष्मान योजना के लाभुकों को छोड़ अन्य किसी को भी निःशुल्क सुविधा बंद करने की तैयारी है। रिम्स प्रबंधन इस दिशा में काम करना शुरू कर दिया है। निदेशक डॉक्टर राजकुमार ने बताया है कि निःशुल्क की सुविधा वे बंद करने वाले हैं। जिन गरीबों ने अभी तक आयुष्मान कार्ड नहीं बनाया है उन्हें बनवा लेना चाहिए ताकि इसका लाभ उन्हें मिल सके। अभी कई ऐसे मरीज हैं जिनके पास आयुष्मान योजना का कार्ड तक नहीं है और उनका इलाज रिम्स में किया जाता है, लेकिन लगभग सभी मरीजों को बाहर से दवा खरीदनी पड़ती है, जिसे लेकर कई बार प्रबंधन को शिकायत मिल चुकी है। इस समस्या के निदान की जगह अब प्रबंधन इस सुविधा को ही बंद करने की तैयारी में है। हालाँकि प्रबंधन का मानना है कि आयुष्मान योजना का लाभ अगर सभी जरूरतमंद ले लेते हैं तो इससे उन्हें पाँच लाख रुपए तक का इलाज में लाभ मिल सकेगा।
शिवराज और हिमंत की आज रांची में बैठक। केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा आज रांची में भाजपा नेताओं के साथ बैठक करेंगे। प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और उनकी टीम के साथ बैठक कर विधानसभा चुनाव के लिए प्रभारी बनाए गए दोनों नेता जीत की संभावना तलाशेंगे। वहीं भाजपा ने शिवराज सिंह चौहान को विधानसभा चुनाव का प्रभारी और हिमंत बिस्वा शर्मा को सह प्रभारी बनाया है। हिमंत बिस्वा शर्मा रविवार को रांची पहुंचेंगे, जबकि शिवराज सिंह शनिवार को ही पहुँच गए हैं। बता दें, रविवार को एक सरकारी कार्यक्रम में शामिल होने के बाद शिवराज सिंह चौहान भाजपा कार्यालय में बैठक करें। वहीं दो सत्र में होने वाली बैठक में पहले शिवराज सिंह चौहान और हिमंत बिस्वा शर्मा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी और उनकी कमेटी सभी मोर्चा के अध्यक्ष राष्ट्रीय दायित्व वाले भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। प्रयोगशाला सहायक के अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री से की मांग। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा प्रयोगशाला सहायकों की नियुक्ति को लेकर आयोजित प्रतियोगिता परीक्षा में चौरासी अभ्यर्थियों का परिणाम लंबित रखा गया है। छह माह बीत जाने के बाद भी लंबित परिणाम जारी नहीं होने पर अभ्यर्थी परेशान हैं। वे लगातार आयोग का चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन उन्हें शीघ्र परिणाम जारी होने का आश्वासन नहीं मिल रहा। जिन अभ्यर्थियों के परिणाम को लंबित रखा गया है, उनके अनुसार कुल 690 पदों के विरुद्ध 802 अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन किया गया। इनमें से 550 अभ्यर्थियों को ही पिछले वर्ष 29 दिसंबर को नियुक्ति पत्र मिला है। शेष अभ्यर्थियों का परिणाम अभी तक लंबित है। वहीं दूसरी तरफ़ आयोग के पदाधिकारी इस संबंध में पूछने पर बार बार शीघ्र परिणाम जारी करने का आश्वासन ही देते हैं। रेलवे में होगी तीस हज़ार टेक्नीशियन पदों की बहाली। रेलवे ने 16 जोन में तीस हज़ार तीन सौ पैंसठ टेक्नीशियन के पदों पर बहाली होगी। रेलवे बोर्ड के निदेशक विद्याधर शर्मा ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। रेलवे के सभी जोन में वर्तमान में नौ हज़ार एक सौ चौवालीस पद रिक्त हैं और इन पदों पर नियुक्ति के लिए रेलवे बोर्ड ने आदेश दे दिया था, लेकिन सभी जोन ने थर्ड और फोर्थ लाइन का कमीशन होने और ट्रेनों की संख्या बढ़ने, मैकेनिक विभाग में मेंटेनेंस कार्य में वृद्धि होने के बाद सभी पदों की वृद्धि की मांग की है, क्योंकि इसके बाद अगले चार से पाँच सालों में फिर नियुक्ति नहीं होगी। इसलिए भविष्य में कितने पद पर रिक्तियाँ होने वाली है और उन्हें भी पदों की बढ़ोतरी के दौरान ध्यान में रखा गया है। रेलवे बोर्ड ने इस दिशा में जल्द पहल शुरू करने को कहा है। माना जा रहा है कि 2 जून 2023 में बलेश्वर में हुई सदी की सबसे बड़ी रेल दुर्घटना के बाद कर्मचारियों में रिक्त पदों पर बहाली करने की मांग उठी है। एनजीटी की रोक के बाद बालू की कालाबाजारी शुरू। 10 जून से एनजीटी ने नदी से बालू की निकासी पर रोक लगा दी है और जिससे बालू के दाम काला बाजार में लगभग दो गुना बढ़ चुके हैं। चाईबासा में पच्चीस सौ रुपये के बालू पैंतालीस सौ रुपये प्रति ट्रैक्टर बेचे जा रहे हैं। वहीं मई और जून माह में लोग अपने घरों का निर्माण करते हैं, जिससे बालू की ज़रूरत बढ़ जाती है। जनवरी माह में चाईबासा शहर में बालू पच्चीस सौ रुपये प्रति एक सौ शिफ्ट बेचा जा रहा था। वहीं मार्च में इसके दाम बढ़कर पैंतीस सौ रुपये हो गए, जबकि अब पैंतालीस सौ रुपये में एक ट्रैक्टर बालू शहर में बेचा जा रहा है। इसके लिए चाईबासा के कुजू नदी घाट, आयता बालू घाट व कुर्सी बालू घाट से उठाव किया जा रहा है। तातनगर प्रखंड के इलीगढ़ा व सरायकेला जिले की ओर से एक दर्जन से अधिक जगहों से अवैध बालू की निकासी की जाती है। विधानसभा चुनाव से पहले Jharkhand को मिलेगा नया जिला। घाटशिला अनुमंडल को जिला बनाए जाने के पूछे गए सवाल पर मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने हामी भरते हुए कहा है कि हम लोग बहुत जल्द आएंगे जिला बनाने के लिए यहाँ। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि घाटशिला को जिला बनाने की दिशा में पहल तेजी कर दी गई है, इस पर बहुत जल्द ही निर्णय ले लिया जाएगा। घाटशिला विधायक रामदास सोरेन ने घाटशिला अनुमंडल क्षेत्र को जिला घोषित करने की मांग संबंधित ज्ञापन मुख्यमंत्री चंपई सोरेन को रांची में सौंपा था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि घाटशिला अनुमंडल जिला बनाने की सभी अर्हताओं को पूरा कर रहा है और क्षेत्र की जनता की वर्षों पुरानी मांग है कि घाटशिला को जिला घोषित किया जाए। मुख्यमंत्री ने विधायक रामदास सोरेन के ज्ञापन पर संज्ञान लेते हुए घाटशिला को जिला बनाने की कागजी कार्रवाई शुरू कर दी है। शिवराज चौहान ने चंपई सोरेन को बताया हिंदुस्तान की सबसे भ्रष्ट सरकार। केंद्रीय कृषि मंत्री और Jharkhand के भाजपा प्रदेश चुनाव प्रभारी शिवराज सिंह चौहान ने रविवार को चंपई सोरेन सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने दावा किया है कि Jharkhand की चंपई सोरेन सरकार हिंदुस्तान की सबसे भ्रष्ट सरकार है। इस दौरान उन्होंने भाजपा के Jharkhand के कार्यकर्ताओं, नेतृत्व, बूथ स्तर के कार्यकर्ताओं और पूरी टीम ने लोकसभा चुनाव में परिश्रम की परिकाष्ठा की है। इसी का नतीजा है कि भाजपा ने यहाँ शानदार सफलता हासिल की है। चौहान रविवार को रांची में प्रेस वार्ता को संबोधित किया। इस दौरान चुनाव सह प्रभारी और असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा और प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी उपस्थित रहे। उन्होंने कहा है कि हम Jharkhand में नौ सीटें जीते हैं और लगभग बावन विधानसभा क्षेत्रों में भाजपा आगे रही है। मैं यहाँ के नेतृत्व और कार्यकर्ताओं का अभिनंदन करता हूँ। साथ ही शिवराज चौहान ने Jharkhand सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि सोरेन सरकार Jharkhand को तबाही की ओर ले जा रही है। नीट परीक्षा को लेकर जिले भर में कई जगह फूका पुतला। नीट परीक्षा में भ्रष्टाचार के खिलाफ कांग्रेस के जिला स्तरीय प्रदर्शन के तहत रविवार को जिला कांग्रेस कमेटी के तत्वावधान में शहर के जेपी चौक पर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान का पुतला दहन किया गया। इस अवसर पर कांग्रेसियों ने एनडीए सरकार हाय हाय, धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दो के नारे भी लगाए हैं। जिला अध्यक्ष धनंजय सिंह ने कहा है कि पिछले कई सालों से कई भर्ती परीक्षा में पेपर लीक हुआ है। लाखों होनहार छात्र दिन रात मेहनत कर रहे हैं, उनके अभिभावक पेट काटकर उन्हें पढ़ाई कराते हैं, लेकिन इनके अरमान भ्रष्टाचार के आंसू में बह जाते हैं।
घाटशिला में इक्कीस सौ इकतालीस विकास योजनाओं की सौगात मुख्यमंत्री। Jharkhand को संवारना है, इस राज्य को नई दिशा देना है, समाज के अंतिम पंक्ति के व्यक्ति को आगे बढ़ाना है। इसी प्रतिबद्धता के साथ हमारी सरकार हर मोर्चे पर काम कर रही है। मुख्यमंत्री श्री चंपई सोरेन ने पूर्वी सिंहभूम जिले के घाटशिला स्थित मऊ भंडार में आयोजित विभिन्न योजनाओं के उद्घाटन, शिलान्यास एवं लाभुकों के बीच परिसंपत्ति वितरण समारोह को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सभी के सहयोग और भागीदारी से Jharkhand को अव्वल राज्य बनाएंगे। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य की जनता को हमारी सरकार कई नई सौगात देने जा रही है। अब बिजली उपभोक्ताओं को 200 यूनिट बिजली मुफ्त मिलेगा। वहीं 25 वर्ष से अधिक एवं 50 वर्ष से कम उम्र की बहनों और बेटियों को सरकार आर्थिक सहायता देने जा रही है। किसानों को 2 लाख रुपए तक का कृषि लोन माफ करने का भी निर्णय सरकार ने ले लिया है। इन योजनाओं के जरिए राज्य की जनता को आगे बढ़ने और सशक्त बनाने का प्रयास हो रहा है। धन्यवाद।